नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वुमन एसेस 2023 के मैच के बारे में। दोस्तों तो England women versus Australia womens के बीच में ये मुकाबला होने वाला है। दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही बड़ा चांस है और ग्रैंड लीग आप जीत सकते हो अगर दोस्तों आप सही से हमारी वीडियोस को देखेंगे और सही से समझेंगे क्या करने वाले हैं आपकी dream 11 team में, कौन से प्लेयर अच्छे रहने वाले हैं, कौन से खिलाड़ियों को आपको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है, पूरी डिटेल हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। दोस्तों कल जो ये मुकाबला होने वाला है बहुत ही बेहतरीन मुकाबला होने वाला है। दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की कौन सी टीम रहने वाली है पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इसके लिए आप इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर तरफ की हम यहाँ पे फैंटेसी टीम के साथ हम बहुत ही अच्छी टीम आपको प्रोवाइड कराते हैं फ्री में। तो दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले तो हम दोस्तों हम बात करते हैं इस वीडियो में हम आपको क्या-क्या बताने वाले हैं, यानी कि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको क्या जानकारी देने वाले हैं। तो पहले नंबर पे दोस्तों पिच रिपोर्ट बताएंगे हम आपको, दूसरे नंबर पे प्लेइंग 11 के बारे में आपको बात करेंगे, टीम प्रिडिक्शन ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में कौन सी टीम आप बना सकते हो वो भी बनाएंगे, वो आप आपको बताएंगे। कप्तान वाइस कप्तान किसे बनाना है दोस्तों, टॉस अपडेट हम आपको बताने वाला है इस ग्राउंड के अंदर किस तरह का टॉस रहने वाला है। उसके बाद रिसेंट परफॉर्मेंस इन लास्ट 5 मैच, यानी कि दोस्तों पिछले 5 मुकाबले की हम परफॉर्मेंस आपको दिखाने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों टॉप प्लेयर this venue, यानी कि दोस्तों इस ग्राउंड के अंदर जो खिलाड़ी है अच्छे परफॉर्म करते हैं उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बात करें डेट की, तो यानी कि 18 जुलाई 2023 को यह मुकाबला होने वाला है। टाइम की बात करें तो पाँच बजकर शाम को तीस मिनट पर इंडियन टाइम के लिए ये मुकाबला होने वाला है। दोस्तों ग्राउंड की बात करें वेन्यू की, तो यहाँ पे टॉन्टन इंग्लैंड के अंदर ये मुकाबला होने वाला है। तो दोस्तों बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो बैटिंग पिच रहने वाली है दोस्तों इस ग्राउंड के अंदर, यानी कि दोस्तों इंग्लैंड की जो ये पिच है वो बैटिंग पिच रहने वाली है और गेंदबाजों के लिए मीडियम गेंदबाज है, जो मीडियम फास्टर गेंदबाज है उनके लिए पिच बहुत ही अच्छी रहने वाली है। इस ग्राउंड का एवरेज स्कोर की बात करें तो 205 रन है, यानी कि दोस्तों एवरेज हर तरफ का एवरेज जो अगर देखा जाए तो 205 रन का एवरेज है। अब दोस्तों बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में, तो टोटल अभी तक दोनों टीमों के बीच में 9 मुकाबले हुए हैं, जिसमें से इंग्लैंड की टीम ने एक मुकाबले में जीत हासिल की है और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 8 मुकाबले जीते हैं। हालांकि दोस्तों इसके जरिए हमको देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुत ही ज़्यादा हा, हावी नजर आ रही है दोस्तों इंग्लैंड के ऊपर। अब दोस्तों बात करते हैं इस ग्राउंड के ऊपर जो अच्छे खिलाड़ी है उनके बारे में, यानी कि दोस्तों टॉप प्लेयर, यानी कि दोस्तों 5 ईयर से इस ग्राउंड के अंदर अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं जो भी खिलाड़ी, उनके जो खिलाड़ी है उनके बारे में हम आपको बताने वाले। तो नंबर 1 पर दोस्तों यहाँ पे बताई दी जाए दोस्तों सोफिया डिवाइंस, यानी कि दोस्तों सोफिया डिवाइंस का आप रिकॉर्ड देख सकते हो। एवरेज स्कोर की बात करें तो 73 है और स्ट्राइक रेट 90 के साथ खेलती है। उसके बाद दोस्तों बात करें तो यहाँ पे आ, पहला नंबर पे हो चुका और दूसरा नंबर पे बॉट मिनी। बॉट मिनी बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करती है दोस्तों, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर हमने दो प्लेयर के बारे में बता दिया। उसके बाद दोस्तों टमी, यहाँ पे इंग्लैंड वुमन की जो टीम है बल्लेबाज है, बैटिंग के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये तीनों खिलाड़ी करते हैं। इनका एवरेज आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया एवरेज है। इन तीनों में से आप बल्लेबाजी में सिलेक्ट करिएगा दोस्तों, ये अच्छी परफॉर्म करने वाले हैं और खतरनाक यहाँ पे पॉइंट आपको दिला सकते हैं अपनी dream 11 team पे। तो दोस्तों ये आपको पिच के जरिए हम आपको जो कि माहिती दे रहे हैं उनके हिसाब से आप अगर टीम बनाओगे तो कुछ ना कुछ तो आपको प्रॉफिट होने वाला है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप करोड़पति बन जाओगे, लेकिन दोस्तों ये आप वीडियो देखकर पूरी डिटेल के साथ अपनी टीम बनाओगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए। अब दोस्तों गेंदबाजी की बात करते हैं। तो दोस्तों गेंदबाजी में कौन से खिलाड़ी अच्छे इस ग्राउंड के अंदर रहे थे? तो दोस्तों गेंदबाजी के अंदर दोस्तों ये खिलाड़ी जो है कैट क्रॉस है, सोफिया एलिस है और इली पिप है। ये जो तीन खिलाड़ी आपको नजर आ रहे हैं ये गेंदबाजी में अच्छी तरीके से परफॉर्म करने वाले खिलाड़ी है। तो दोस्तों अब बात करेंगे हम इस dream 11 team के बारे में। तो दोस्तों इंग्लैंड वुमन वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के वुमन के बीच में ये मुकाबला है। दोस्तों अगर देखा जाए विकेट कीपर की बात करें तो हमें विकेट कीपर में तीन ऑप्शन मिलने वाले हैं दोस्तों, ए हेली, बी मोनी और जे जॉनसन। यानी कि दोस्तों सबसे अच्छी बात है विकेट कीपर में ऑस्ट्रेलिया वुमन को ही लेना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे मेरा परसेंट यानी कि 89% लिया हुआ है यहाँ पे बी मोनी की। अगर दोस्तों बी मोनी की बात करें तो यहाँ पे बेथ मोनी अगर दोस्तों एवरेज पॉइंट अगर देखे जाए तो अड़सठ पॉइंट यानी कि दोस्तों 68 पॉइंट कब सबसे ज़्यादा है और उनका लगभग फॉर्म देखा जाए तो अच्छा फॉर्म यहाँ पे चलता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद हमने इनको सिलेक्ट कर लिया है और दूसरा कोई विकेट कीपर हमें लेना नहीं है। उसके अब उसके बाद दोस्तों बात करते हैं बल्लेबाजी के बारे में। दोस्तों अगर देखा जाए तो बल्लेबाजी में कौन से खिलाड़ी अच्छे रहने वाले दोस्तों, तो बल्लेबाजी में हमारे पास बहुत सारा ऑप्शन है, आप देख सकते हो सही सही खिलाड़ी जो है उनको हमने सिलेक्ट कर लिया है। यानी कि दोस्तों एच नाइट, एच नाइट की बात करें दोस्तों तो एवरेज पॉइंट उनका चौपन है, इनको आप ले सकते हो। ड्रीम टीम में 50% यहाँ पे हिस्सा होता है उनका, इनको आप सिलेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों इंग्लैंड की टीम की तरफ से ये खेल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वेट की बात करें तो इनको आपको सिलेक्ट नहीं करना है क्योंकि ये गेंदबाजी में थोड़ा सा अच्छी करते हैं लेकिन बल्लेबाजी में कुछ अच्छा नहीं करते हैं। उसके बाद टी मैग्रथ, यानी कि दोस्तों बल्लेबाजी भी बहुत शानदार करती है और कभी कभी तो उन्होंने गेंदबाजी भी की है, तो इनको भी सिलेक्ट कर लीजिए आप अपनी टीम में। उसके बाद दोस्तों टी बैंकमोंट, हमने पिछले बारे में थोड़ी देर के पहले हमने बताया आपको कि पांच प्लेयर जो ऐसे हैं वो अच्छी तरीके से इस ग्राउंड के ऊपर अच्छी तरीके से करते हैं, बल्लेबाजी भी अच्छी करते हैं और गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं। तो ये हमने दो या तीन बल्लेबाज हमने सिलेक्ट कर लिए जो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर उनका रिकॉर्ड अच्छा तरीके से यहाँ पे नजर आ रहा है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं अब ऑलराउंडर के बारे में।
तो ऑलराउंडर की बात करें दोस्तों, अगर देखा जाए तो ऑलराउंडर में यहाँ पे हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः भी यहाँ पे नजर आ रहे हैं दोस्तों। तो अच्छे अच्छे प्लेयर है इनमें से दोस्तों। पेरी को आप अगर दोस्तों रिकॉर्ड देखें, ई पेरी का रिकॉर्ड देखें तो एवरेज पॉइंट 97 है। इनका एवरेज बहुत ही ज़्यादा हाई नजर आ रहा है दोस्तों। ड्रीम टीम में 100% इनका हिस्सा होता है। इसका मतलब है दोस्तों ड्रीम टीम में ये अच्छी तरीके से सिलेक्ट होते ही हर मैच में ड्रीम टीम में 110 पॉइंट, अच्छे अच्छे पॉइंट इनके पास है। देख सकते हो आप स्क्रीन के ऊपर, हम आपको रिकॉर्ड के साथ दिखा रहे हैं दोस्तों। वीडियो में पूरी डिटेल के साथ हम आपको बता रहे हैं, आप वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करिए और पूरा देखिए। अब दोस्तों बहुत ही बढ़िया माहिती हम देने वाले हैं। तो यहाँ पे पेरी को हमने सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों एन सिक्वर, यानी कि दोस्तों सिक्वर की बात करें तो इनका भी रिकॉर्ड हम देख लेते हैं। तो इनका भी ड्रीम टीम में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस रहा अभी तक, 100% यानी कि दोस्तों 100% ये मुकाबले में परफॉर्म देते हैं और पॉइंट भी दिले हर मैच में। आप देख सकते हो इन पे भी एक पॉइंट है, 105 पॉइंट इनमें भी है, यानी कि दोस्तों हर मैच में पॉइंट देते हैं। अभी तक एसएस में 245 पॉइंट दे चुके हैं अभी तक इस मुकाबले में, तो इनको भी हमने सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं ए गेंडर, एक गेंडर की बात करें दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन की ये प्लेयर है, 120 एवरेज पॉइंट है, 100% इन्होंने भी अच्छी तरीके से ड्रीम टीम में हिस्सा लिया है अभी तक। आप एवरेज पॉइंट देख सकते हो हर मैच में 109, 135 इनका भी अच्छा तरीके से बल्ला चलता है। तो तीनों को हमने सिलेक्ट कर लिया, आप देख सकते हो तीनों के प्लेयर हमने सिलेक्ट कर लिए हैं। अब दोस्तों बात करते हैं पिछले जो एक क्रेप्सी और सेटरलैंड्स, दोनों में से किसको लेना चाहिए हमें। तो दोनों में से यहाँ पर दोस्तों रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो ऑस्ट्रेलियन वुमन का रिकॉर्ड अच्छा रहता है मनुमल, लेकिन दोस्तों अब देखना है कि इंग्लैंड की टीम में से एक प्लेयर को हमें सिलेक्ट करना है, इनका रिकॉर्ड किस तरह से। तो यह पचपन परसेंट यहाँ पे एवरेज पॉइंट है इनका, और यहाँ पे पचास परसेंट इनको ने टीम में हिस्सा लिया है। लेकिन दोस्तों एक मैच में ये अच्छा परफॉर्मेंस किया है, इन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। तो इनको आप अगर आपकी मन की अर्जी चाहे तो आप कर सकते हो, लेकिन मिस भी कर सकते हो इनको। हमने तीन ऑलराउंडर ऑलरेडी ले लीजिए है। अब दोस्तों बात करते हैं गेंदबाजी की, तो यहाँ पे एक्लेस्टोन, एक्लेस्टोन का अगर दोस्तों रिकॉर्ड देखा जाए तो 70% यानी कि दोस्तों एवरेज पॉइंट है और 50% इनको ने ड्रीम टीम में हिस्सा लिया है। अब दोस्तों रिकॉर्ड देखा जाए तो 90 पॉइंट है और 50 पॉइंट है, 77 पॉइंट है, 33 पॉइंट है। इसका मतलब है दोस्तों पॉइंट एवरेज उनका ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन दोस्तों आपको लेना है तो हमें इनको ड्रॉप करना की मन कर रहा है दोस्तों, इनको हमें ड्रॉप करना है। उसके बाद दोस्तों बात करें जेसन जेनसन की बात करें तो उनका एवरेज यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल बेकार एवरेज यहाँ पे नजर आ रहा है, इनको भी आप ड्रॉप कर सकते हो। दोनों प्लेयर नो नो एवरेज के पॉइंट है, लेकिन दोस्तों हमें दोनों की दोनों यहाँ पे ड्रॉप करनी है। उसके बाद दोस्तों स्कॉट, स्कॉट की बात करें तो इनका भी 22 पॉइंट एवरेज है, इनको भी आप ड्रॉप कर सकते हो। एम क्रॉस की बात करें इनको भी आपको ड्रॉप करना है कर सकते, लेकिन दोस्तों वेग्रम जी वेरग्रम की बात करें तो इनका पॉइंट देख सकते हो 93% और यहाँ पे 100% यानी कि दोस्तों ड्रीम टीम में हिस्सा रहता है। इनका रिकॉर्ड देखिए 83 पॉइंट, 104 पॉइंट, 33 पॉइंट, 58 पॉइंट सबसे ज़्यादा अच्छी है, तो इनको भी आप सिलेक्ट कर सकते हो अपनी टीम में। 100% यहाँ पे ड्रीम टीम का हिस्सा होने वाला है, तो इनको भी हमने सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद दोस्तों एस ग्लेन की बात करें तो एस ग्लेन का भी एवरेज पॉइंट थोड़ा सा ठीक ठाक चल रहा है, तो इनको भी आप ड्रॉप कर सकते हो अगर करना है तो। उसके बाद दोस्तों एल बेला, एल बेले की दोस्तों आप देख सकते हो 75 पॉइंट एवरेज, 100% ड्रीम टीम का हिस्सा रहते हैं। एवरेज इनका आप देख सकते हो नवासी पॉइंट, सतहत्तर पॉइंट, बासठ पॉइंट, अट्ठावन पॉइंट, यानी कि दोस्तों इनका एवरेज पॉइंट सबसे हाई क्वालिटी का है, तो इनको आप 100% आपका टीम में ले सकते हो। इनको लेना ही चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये अच्छे खिलाड़ी और इंग्लैंड की भी गेंदबाजी है। हमने दो गेंदबाज सिलेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों ए किंग की बात करते हैं हम, ए किंग का आप एवरेज देख सकते हो 97, 100% ड्रीम टीम का हिस्सा रहते हैं और 97 पॉइंट है इनको पास। और यहाँ पे दो टीम में खेले लेकिन 93, 97 दोनों ही मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है। पिछले मुकाबले में ड्रॉप हुआ था, उनको खिलाया नहीं था, इनको भी आप सिलेक्ट कर लेते हो। अब दोस्तों यहाँ पे तीन गेंदबाज हमारे पास हो चुके हैं, लेकिन दोस्तों सबसे अच्छी बात है अब एक गेंदबाज का हमारे पास ऑप्शन है, वो है दोस्तों एक गेंदबाज यहाँ पे 92% इनको सिलेक्ट किया हुआ है, तो इनको आप कर सकते हो इंग्लैंड की टीम में से। अब दोस्तों हमारी कुछ इस तरह से टीम बन चुकी है, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, और कुछ इस तरह से टीम हमारी रहने वाली है। यहाँ पे हमने 5 प्लेयर जो कि इंग्लैंड के लिए है और हमने 6 से 7 प्लेयर यहाँ पे लिए है ऑस्ट्रेलिया वुमन के, यानी कि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमन का इंग्लैंड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड भारी है, इसलिए दोस्तों हमने इंग्लैंड की टीम की तरफ से थोड़े से कम खिलाड़ी लिए है, लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से थोड़ा से ज़्यादा लिए है। अब दोस्तों बात करते हैं हमारी कप्तान और वाइस कप्तान के बारे में, तो किस तरह से रहने वाला है कप्तान और वाइस कप्तान में। यहाँ पे दोस्तों अगर देखा जाए, रिकॉर्ड देखा जाए तो दोस्तों हमें ऑलराउंडर को ही कप्तान बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पे कप्तान की बात करें तो अभी तक कप्तानी में बहुत सारे परफॉर्मेंस दिए हैं इन्होंने, 33% इनको भी सिलेक्ट किया हुआ है और इनको भी 33% सिलेक्ट किया है। आपको जो मर्जी करे आपको बनाना है, लेकिन मैं तो बोलूँगा कि ऑस्ट्रेलिया की टीम की जो भी खिलाड़ी है उनको आप कप्तान बनाओगे अच्छा रहेगा। दोस्तों हमारी दोनों की टीम यहाँ पे तैयार हो चुकी है। वाइस कप्तान इंग्लैंड की टीम में से बना सकते हो, वाइस कप्तान हमने बना लिया है इंग्लैंड की टीम से और कप्तान यहाँ पे हमने बना दिया है ऑस्ट्रेलिया की वुमन की टीम से। अब दोस्तों बात करते हैं इस टीम के बारे में, तो कुछ इस तरह से हमारी टीम तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे हमने बेड मोनी को यहाँ पे लिया है विकेट कीपर में, और दोस्तों बात करें बल्लेबाजों की तो हमने 3 बल्लेबाज ऐसे लिए हैं जो कि एक अच्छी परफॉर्मेंस करने वाले हैं। अब दोस्तों ऑलराउंडर की बात करें तो 3 ऑलराउंडर भी हमने लिए हैं। दोस्तों 4 गेंदबाज हमने सिलेक्ट किया है, इसका मतलब है दोस्तों गेंदबाजी में ऑस्ट्रेलिया की टीम के लगभग 2 खिलाड़ी है और 2 खिलाड़ी ऑलराउंडर में। इसका मतलब है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमन की जो प्लेयर है वो सबसे ज़्यादा है और इंग्लैंड की वुमन भी थोड़ी सी कम प्लेयर यहाँ पे नजर आ रही है, लेकिन दोस्तों अच्छी तरीके से आप कर सकते हो। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने हिसाब से आप टीम बना सकते हो, एक दो प्लेयर आप चेंज कर सकते हो, लेकिन दोस्तों कप्तान वाइस कप्तान आप चेंज करना है तो कर सकते हो। अपने हिसाब से आप अपने रिस्क के ऊपर खेलिए dream 11 और बहुत सारे पैसे आप कमा सकते हो। तो दोस्तों ये देख सकते हो हमने जो टीम बनाई है वो एक बहुत ही बढ़िया टीम रहने वाली है। दोस्तों आप ग्रैंड लीग पे बना सकते हो, स्मॉल लीग पे अगर दोस्तों बनानी है तो भी अच्छी तरीके से बन सकती है। तो दोस्तों बस ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आगे क्रिकेट आने वाली हर मैच की हम dream 11 team देने वाले, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले।